नमस्कार दोस्तों, अस्थमा में क्या एक पेशेंट को एक्सरसाइज करनी चाहिए या नहीं, यहाँ पर बहुत सारी कंफ्यूजन होती है पेशेंट को और अक्सर Bharat Homeopathy में जितने भी पेशेंट्स आते हैं उनका ये सवाल होता है। तो आज उन सभी पेशेंट के लिए और इवन जो हमारे व्यूअर्स हैं उन सब के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि asthmatic patient को एक्सरसाइज करनी चाहिए या नहीं, और अगर करनी चाहिए तो कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए, किस तरीके की एक्सरसाइज करनी चाहिए ताकि उन्हें उससे फ़ायदा मिल सके। देखिए, अगर हम एक्सरसाइज की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या आता है? Gym, right? Asthmatic patients को gym नहीं जाना चाहिए, उन्हें हार्ड एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए, उससे उनकी जो अस्थमा की प्रॉब्लम है वो बढ़ सकती है, एग्रावेट हो सकती है। रीज़न इसके पीछे बहुत सारे होते हैं। जब हम gym जाते हैं तो वो चार दीवारी के अंदर का स्पेस होता है, बहुत सारे ऑलरेडी लोग वहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर आपको डस्ट पार्टिकल्स और इवन सांस लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है। आपको जो अस्थमा की प्रॉब्लम है वो एग्रावेट हो सकती है, बढ़ सकती है, क्योंकि gym के अंदर चार दीवारी के अंदर होने के कारण, वेंटिलेशन प्रॉपर ना होने के कारण डस्ट पार्टिकल अंदर जाने की संभावना बढ़ जाती है और उसी डस्ट के कारण जो अस्थमा है वो बढ़ता है, एग्रावेट हो जाता है और अस्थमा का अटैक देखने को मिलता है। लेकिन अगर उसी के दूसरी तरफ हम बात करते हैं, सुबह खुले पार्क में जाना, वॉक करना या हल्की फुल्की jogging करना या फिर yoga करना, तो ये आपके लिए बहुत ही असरदार है। क्योंकि जब आप yoga करते हैं, जब आप वॉक करते हैं या हल्की फुल्की अगर आप jogging करते हैं, तो उससे आप क्या करेंगे, मैक्सिमम oxygen आप इनहेल करेंगे और जितनी ज़्यादा oxygen एक पेशेंट इनहेल करता है जो अस्थमेटिक है, तो ये उसके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। रीज़न, अस्थमा में दिक्कत क्या है कि हमें सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, mucus ज़्यादा बन रहा है जिसकी वजह से हम सांस नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन जब आप प्योर एयर लेते हो, oxygen मैक्सिमम लेते हो, तो आपके जो लंग्स हैं वो एक्सपैंड होते हैं और उससे आपके लंग्स की एक्सरसाइज होती है, जिससे आपके जो फेफड़े हैं वो स्ट्रांग हो जाते हैं। साथ ही आपकी जो अस्थमा वाली प्रॉब्लम है उसमें आपको बहुत ही relief देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि अगर आप कोई स्पोर्ट्स खेलते हैं, सपोज आप cricket खेलते हैं, स्विमिंग करते हैं, volleyball खेलते हैं, football खेलते हैं, तो यहाँ पर डिपेंड करता है कि पेशेंट की सिचुएशन कैसी है। जनरली जब आप cricket खेलते हैं तो वहाँ पे भागने का बहुत ज़्यादा काम होता है, football में भी सेम होता है। तो इन स्पोर्ट्स को खेलना आप अवॉइड करें ताकि आपके जो अस्थमा की समस्या है वो बढ़े ना, वो धीरे-धीरे ठीक हो जाए। लेकिन जैसे-जैसे आपके अंदर इंप्रूवमेंट आता जाए, आपकी प्रॉब्लम में सुधार आता जाए, तो आप धीरे-धीरे करके इन स्पोर्ट्स को भी खेलने की कोशिश और एक शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आप अपने doctors का सपोर्ट ज़रूर अपने साथ रखें और उनसे भी एडवाइस समय-समय पर लेते रहें। लेकिन अगर सांस से जुड़ी आपको किसी भी समस्या का समाधान चाहिए, अगर आप हमारे डॉक्टर से फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके आप Bharat Homeopathy के डॉक्टर से डायरेक्ट बात कर सकते हैं और समाधान ले सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि पूरी वीडियो आपको अच्छे से समझ आई होगी, कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी है, कौन सी नहीं करनी है। फिर भी अगर कोई सवाल जो रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर भी हमसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको जल्दी से जल्दी उनके जवाब दे सकूं। इसी के साथ अब मैं आप सबसे चलने की इजाज़त चाहूँगा। मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।